हेलो फ्रेंड्स, मैं Anita, welcome to my channel anitasgalaxy। आज हम बात करेंगे starlight Ficus की। इसको ficussafari भी बोलते हैं। फाइकस की और भी वैरायटीज़ होती हैं जो ग्रीन पत्तों वाली होती हैं, वो हार्डी वैरायटीज़ होती हैं और वो धूप में भी आराम से चल जाती हैं। लेकिन इसकी पत्तियों में खूबसूरत सा वेरीगेशन होता है, तो इसका वेरीगेशन कैसे बरकरार रहे, इसकी क्या केयर करनी है, इसको जरा सी भी परेशानी होती है तो अपनी पत्तियां गिराने लगता है, तो इन सब बातों को आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Starlight Ficus की पत्तियां एकदम खूबसूरत सा वेरीगेशन लिए हुए होती हैं। प्लांट की एक सबसे बड़ी समस्या कि ये अपनी पत्तियां गिरा देता है, इसके बारे में आगे बात करेंगे। उससे पहले थोड़ी केयर के बारे में बात कर लेते हैं। ग्रीन पत्तियों वाले फाइकस जो हैं आउटडोर चलते हैं और पूरे दिन की धूप में अच्छे से चल जाते हैं। लेकिन ये जो वेरीगेटेड फाइकस होते हैं इनको नर्सरी वाले इंडोर करके बेचते हैं, लेकिन ये इंडोर प्लांट नहीं है। इनको सुबह की या शाम की एक दो घंटे की धूप जरूर चाहिए होती है, उससे इसकी पत्तियों में वेरीगेशन बना रहता है। ये कटिंग से या एयर लेयरिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। ये भी हमने नर्सरी से जब एक प्लांट ख़रीदा था तो उस मदर प्लांट में से ये एयर लेयरिंग के थ्रू हमने ये नया प्लांट बना लिया था। और जो हमने मदर प्लांट ख़रीदा था उसको रिपॉट नहीं किया था, उसकी ये हालत है। सारी पत्तियां गिर चुकी हैं और अब केवल इसका ये इस तरह की डंडियां ही बची हैं। इसलिए हुआ क्योंकि इसमें ये जो बास्केट लगी हुई है ये इसकी वजह से इसकी रूट्स अच्छे से नहीं बन पा रही, बढ़ पा रही थी। इसकी मिट्टी भी एकदम ख़राब है, ये मिट्टी बहुत ज़्यादा हार्ड है और इसमें रूट्स डेवलप नहीं हो पा रही हैं। इसकी जो ब्रांचेज हैं ये भी थोड़ा ख़राब सी हो गई हैं, तो इनको भी हम काट कर निकाल देते हैं। अब इसका जो स्टेम है उसको स्क्रैच करके देखते हैं, अगर ये हरा है तो फिर ये सर्वाइव करने के चांसेस हैं। तो ये हरा है और इसके सर्वाइव करने के चांसेस हैं अभी। इसकी जो ये बास्केट है इसको भी निकाल देंगे और इसकी रूट्स को नहीं कुछ करेंगे। और जो ये मिट्टी है हमने पूरी ही निकाल दी है, पूरा पॉट खाली कर लिया है। इसी पॉट में ये प्लांट आया था, दो प्लांट एक ही पॉट में लगे हुए थे। और इसकी बास्केट को ऐसे तो निकलेगी नहीं, मिट्टी बस निकाल देते हैं, फिर इसको काट करके निकालेंगे। नर्सरी वाले इस तरह से छोटी-छोटी बास्केट में लगा देते हैं प्लांट को, जिससे इसकी रूट्स जो हैं डेवलप नहीं हो पाती हैं ठीक से। बास्केट को पूरी तरह से काट कर ही निकालना है ताकि जो इसकी जड़ें हैं वो डिस्टर्ब ना हो। इसको अब निकाल लिया है और इसकी रूट्स में जो मिट्टी लगी थी वो भी हमने हटा ली है। दूसरे प्लांट को भी इसी तरह से निकाल लेंगे। दूसरे प्लांट को भी इसी तरह बास्केट से निकाल लिया और इसकी पूरी मिट्टी हटा दी है। इसकी जो सूखी ब्रांचेज हैं उनको सबको हटा देंगे। Starlight Ficus की जो ब्रांचेज हैं इसी तरह से पतली पतली होती हैं, तो इनकी जो कटिंग लगाते हैं वो भी पतली ब्रांचेज की ही लगती है। इसकी जो कटिंग लगाते हैं वो बारिश के दिनों में बहुत अच्छे से चल जाती हैं। और इसके लिए जो मिट्टी बनाएंगे उसमें एक पार्ट garden सॉइल, एक पार्ट सैंड और एक पार्ट कंपोस्ट का लेंगे। इसमें हमने एक मुट्ठी नीम खली भी मिलाई है। अब इसमें दोनों प्लांट्स को एक साथ ही लगा देंगे, जैसे पहले लगे हुए थे, तो अभी भी इसको ऐसे ही लगा देंगे। ये छोटे से छोटे पॉट में भी चल जाता है और इस तरह के मीडियम साइज़ के पॉट में भी अच्छे से चलता है। अभी लगाने के बाद इसको पूरा भर कर पानी देंगे और इसको फंजीसाइड मिला करके पानी देंगे। अगला पानी तब देंगे जब इसकी मिट्टी ऊपर से सूख जाएगी। इसकी मिट्टी को बहुत ज़्यादा गीला नहीं रखना और बहुत ज़्यादा सूखने नहीं देना। ये प्लांट जो पत्तियां गिराता है तो ये बहुत ज़्यादा पानी की वजह से गिरा देता है या बहुत कम पानी की वजह से भी होती हैं इस तरह की। और इसकी मिट्टी जो थी वो बहुत ख़राब थी, एकदम हार्ड मिट्टी थी, उसमें ये डेवलप नहीं हो पा रहा था, तो बार बार ये स्ट्रेस में आ जाता था प्लांट। और फिर इसमें बास्केट भी लगी हुई थी, तो इसके साथ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जिस वजह से ये स्ट्रेस में आया और इसने अपनी पत्तियां गिरा दी। तो हमने तभी इसमें से एक एयर लेयरिंग करके ये एक नया प्लांट बना लिया था, तो हमारे पास ये प्लांट एक हो गया। इस प्लांट की यदि बार बार जगह चेंज करते हैं तो तब भी ये स्ट्रेस में आता है और अपनी पत्तियों को गिरा देता है। इसलिए इसको एक ही बार में ऐसी जगह पे रखें जहाँ पर सुबह या शाम की हल्की धूप इसको मिल जाए और हवा भी आती जाती हो। इस प्लांट को बहुत ज़्यादा शौक लगता है तो इसलिए इसमें एक चम्मच एप्सम सॉल्ट का भी दे देना चाहिए। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो से आपको जानकारी मिली होगी तो जल्दी से इसको लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर भी कर दीजिए ताकि उनको भी जानकारी मिल सके। इसी तरह से और भी नई नई जानकारी के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी ही किसी और जानकारी के साथ।